हेलो दोस्तों, आज हम क्लास सिक्स के Civics का फर्स्ट चैप्टर अंडरस्टैंडिंग Diversity का फर्स्ट पार्ट डिस्कस करने जा रहे हैं। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे कि Diversity का क्या मतलब होता है। What is Diversity? तो बच्चों, इसे हम एक उदाहरण से समझते हैं। जैसे आपके क्लास में बहुत सारे आपके जो दोस्त हैं वो आपसे अलग हो सकते हैं और वो सभी आपस में एक दूसरे से अलग हो सकते हैं। ये कई रूप में अलग हो सकते हैं। ये डिफरेंस जो है उनमें वो कई रूपों में हो सकता है। जैसे कि हो सकता है कि वे घर में एक दूसरी दूसरी भाषा बोलते हों जो कि आप अपने घर में न प्रयोग में लाते हो। हो सकता है कि उनका धर्म अलग हो, हो सकता है कि उनकी रंग अलग हो, उनकी आकार अलग हो, कोई आपसे लंबाई में कम हो, कोई आपसे लंबाई में अधिक हो। तो ये सभी डिफरेंसेस हो सकते हैं दोस्तों, और इन्हीं डिफरेंसेस को हम मिला के कहते हैं कि ये एक Diversity है, विविधता है। अब इसे कुछ एक्सरसाइजेज देखते हैं। जैसे आपको इसमें अपने बारे में जानकारियाँ देनी है। जैसे when I go out I like wearing, जब आप बाहर जाते हैं तो आप क्या पहनना पसंद करते हैं? तो आप जब बाहर जाते हैं तो अब आपको क्या पहनना पसंद है? इसका जवाब जो आप देंगे वो हो सकता है कि आपके किसी दूसरे दोस्त से वो अलग जवाब हो, यानी कि यहाँ पे एक डिफरेंस है। At home I speak in, जब आप घर में होते हैं तो आप कौन सी भाषा का प्रयोग करते हैं? तो हो सकता है कि आप जिस भाषा का नाम बताएँ आपका दोस्त किसी और भाषा का नाम बताए, यानी कि दोनों में अंतर हो। माय फेवरेट स्पोर्ट इज़, आपका फेवरेट स्पोर्ट कौन सा है? तो आपको हो सकता है कि जो चीज़ पसंद हो आपको दूसरे, आपके दोस्त को किसी और गेम में ज़्यादा इंटरेस्ट हो, उसे कोई और खेल ज़्यादा पसंद हो। I like reading books about, आपको किन चीज़ों के बारे में पुस्तकें पढ़ना पसंद है? तो आपका दोस्त हो सकता है कि आपसे कोई अलग इंटरेस्ट रखता हो, आप उसकी रुचि जो है आपसे अलग हो। तो ये दोस्तों जो है ये तरीके हैं जानने के कि आपके बीच में किस प्रकार डिफरेंसेस हैं, और ये जो डिफरेंसेस है इसी को हम कहेंगे कि ये Diversity है, विविधता है। अब देखते हैं आपके बुक में एक छोटी सी स्टोरी दी हुई है, इस स्टोरी को हम पढ़ते हैं। ये मैं इंग्लिश में लिखा हुआ हूँ यहाँ पे, तो इंग्लिश में मैं पढ़ूंगा, फिर आपको इसको हिंदी में मीनिंग में बताऊंगा। ये कहानी जो है लिखी गई है पोयली सेनगुप्ता के द्वारा और इस कहानी का नाम है द लाइट चेंज्ड। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं इसको। I had meant it as a joke, a joke made up for a small ragged boy who sold newspaper at the Janpath crossing at the busy intersection. एक लड़का है जो कि एक चौराहे पे, एक इंटरसेक्शन पे न्यूज़पेपर बेचता है और उसके कपड़े जो है बहुत ही फटे पुराने से हैं। Every time I cycled past, I जहाँ जहाँ लिखा हुआ है इसका मतलब है कि राइटर अपने बारे में बोल रहा है। Every time I cycled past he would run after me, holding out the English newspaper and screaming out the evening's headlines in a mixture of Hindi and English words. यानी कि जब भी लेखक जिसने कहानी लिखी है वो लिखता है कि जब भी मैं क्रॉसिंग के पास पहुंचता हूं तो वो दौड़ते हुए मेरे पास आता है और वह इंग्लिश न्यूज़पेपर हाथ में लेकर के और शाम के हेडलाइंस को चिल्लाता है जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिक्स होता है।
This time I stopped by the pavement and asked for a Hindi paper. His mouth fell open. अब जो है वो पेवमेंट के पास रुकता है, यानी जहाँ ब्रेकर जैसा होता है वहाँ पे रुकता है, ठीक है, और उससे पूछ और उसे एक हिंदी न्यूज़पेपर माँगता है। जब वो हिंदी न्यूज़पेपर माँगता है लेखक, तो पेपर बेचने वाले बच्चे का मुंह खुला रह जाता है। क्यों? यह है पेवमेंट के पास जो किनारे किनारे यहाँ होता है ना खड़े होने के लिए, तो इसके पास रोक करके इसे माँगता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे क्रॉसिंग है। क्यों उसका मुंह खुला रह जाता है? You mean no Hindi? वो पूछता है पेपर बेचने वाला बच्चा कि इसका मतलब आपको हिंदी आती है? तो इसने पेपर के लिए पैसा दिया और बोला ऑफ कोर्स, हाँ मुझे आती है। Why, what did you think? क्यों, तुम्हें क्या लगा? वह रुकता है थोड़ी देर पेपर बेचने वाला बच्चा। But you look so so अंग्रेज, लेकिन तुम तो इतना अंग्रेज जैसे दिखते हो। उसने कहा you mean you can even read Hindi? यानी कि फिर पूछता है कि इसका मतलब तुम हिंदी पढ़ भी सकते हो? तो लेखक कहता है ऑफ कोर्स I can, हाँ बिल्कुल मैं पढ़ सकता हूँ। This time a little impatiently, ठीक है, इस बार थोड़ा सा वो अपना पेशेंट जो है खो देता है, अपनी धैर्य को खो करके बोलता है, क्योंकि इसने इतना प्रश्न पूछ दिया है कि थोड़ा सा लेखक परेशान हो गया है। I can speak, read and write Hindi, मैं बोल सकता हूँ, मैं पढ़ सकता हूँ, मैं लिख सकता हूँ Hindi. Hindi is one of the subjects I study in school. Hindi एक विषय है जो मैं विद्यालय में पढ़ता हूँ। अब वो बच्चा पूछता है सब्जेक्ट्स, विषय, how could I explain what a subject was to someone who had never been to school? लेखक कहता है कि मैं किसी को कैसे बताऊं कि सब्जेक्ट क्या होता है जो कभी स्कूल में ही नहीं गया है। वेल it is something, अब ये बताना शुरू करता है कि हाँ ये कुछ कुछ ऐसा होता है। जैसे ये बताना शुरू करता है तुरंत जो है लाइट चेंज हो जाती है, यानी स्ट्रीट लाइट जो पहले रेड थी वो अब चेंज हो गई है और अब गाड़ियाँ फिर से चलने लगी हैं। तो फिर वो वहाँ से चला जाता है। Next day he was there again, अगले दिन वो फिर वहाँ आता है, smiling at me and holding out a new Hindi paper. अगले दिन वो फिर उसके पास आता है, उसको मुस्कुराता है और हिंदी पेपर उसको देता है। भैया, he said, आपका अखबार, अब बताइए ये सब्जेक्ट क्या चीज़ है। ठीक है, तो वो जो पेपर बेचने वाला बच्चा है वह लेखक से पूछ रहा है कि आ, ये आपका अखबार है और अब बताइए कि सब्जेक्ट क्या चीज़ होता है। The English word sounded strange to his turn, on his turn. ठीक है, इंग्लिश वर्ड यानी कि जो उसने सब्जेक्ट वर्ड यूज किया है अपने बात में, ठीक है, यहाँ पे मैंने बताया ना आपको, उसने बोला अब बताइए ये सब्जेक्ट क्या है चीज़ है, यानी जो सब्जेक्ट वर्ड इसने यहाँ पे बोला, तो लेखक कह रहा है कि जो इसने सब्जेक्ट वर्ड बोला है ये इंग्लिश वर्ड है और ये उसकी जुबान से थोड़ा सा अलग जैसा दिखता है। ठीक है, it sounded like its other meaning in English, यह ऐसा लगता है कि इसका कुछ और मीनिंग होगा इंग्लिश में। ओह it's just something to study, लेखक कहता है, उसको बच्चे को बताता है, ठीक है, कि यह सिर्फ एक पढ़ने का विषय है।
Because the red light had come on, I asked him, have you ever been to school? अब रेड लाइट जल गया है फिर भी ये पूछ रहा है तो कि क्या तुम कभी स्कूल गए हो? उसने जवाब दिया कभी नहीं, never. And he added proudly, और उसने फिर गर्व से और बताया, I began working when I was so high. He measured himself against my cycle seat. First my mother used to come with me, but I can do it all alone. पूछता है कि क्या तुम कभी स्कूल गए हो? तो ये पेपर बेचने वाला बच्चा बोलता है कभी नहीं, नेवर। फिर वो गर्व से बताता है कि जब मैं इतना ऊंचा था, इतना बड़ा था, तब से मैं ये काम करना शुरू कर दिया। कितना बड़ा? वो जो बच्चा जो पेपर खरीदने आता है उसकी साइकिल के सीट के ऊपर हाथ रख के कहता है कि इस इतना बड़ा मैं था तब से मैं साइकिल, तब से मैं जो है काम करना शुरू कर दिया। फिर बताता है कि पहले मेरी मदर भी मेरे साथ आती थी, लेकिन मैं यह सब अब अकेले कर लेता हूँ। अब पूछता है where is your mother now? और ये पूछ करके, और चूंकि लाइट चेंज हो चुकी है, रेड कलर अब ख़त्म हो चुका है, ग्रीन हो गया है, लोग आने जाने लगे हैं, तो फिर वो भी चल देता है। लेकिन फिर वो पीछे से पेपर वाला लड़का चिल्लाते हुए बताता है कि she is in Meerut with, ठीक है, वो मेरठ में है और विद किसके साथ है ये कुछ बताता है और ये सुन नहीं पाता है, चला जाता है। नेक्स्ट डे आता है, ठीक है, उसने अगले दिन बताया कि my name is Sameer, मेरा नाम समीर है। And very shyly he asked what's your, और अगले दिन जब वो बच्चा फिर से मिलता है, पेपर वाला बच्चा इससे, तो कहता है कि मेरा नाम समीर है, और फिर बहुत ही शर्माते हुए पूछता है तुम्हारा क्या नाम है? इसने बताया मेरा भी नाम समीर है। क्या? His eyes lit up, उसकी आंखों में चमक आ जाती है, ठीक है। जब ये पेपर बेचने वाला बच्चा बताता है कि मेरा नाम समीर है और उससे पूछता है कि तुम्हारा क्या नाम है, तो सामने से पेपर खरीदने वाला भी बच्चा बताता है कि मेरा भी नाम समीर है। आई ग्राइंडेड एट हिम, इसने कहा, आई ग्रिंड एट हिम, उसने कहा कि हाँ, it's another name for Hanuman's father, you know. उसने कहा कि तुम्हें पता है कि यह हनुमान जी के पिता का एक और नाम है, ठीक है, Sameer. So now you are Sameer एक एंड I am Sameer दो, he said triumphantly. अब उस पेपर बेचने वाले बच्चे ने पेपर खरीदने वाले बच्चे से कहा कि अब तुम समीर एक हो और मैं समीर दो हूँ। आपको दोनों में अंतर समझ में आ गया होगा। समीर एक कौन हुआ जो पेपर खरीद रहा है, और समीर दो कौन हुआ जो पेपर बेच रहा है। Something like that I answered and then I held out my hand. हाथ मिलाओ समीर दो। His hand nestled in mine like a little bird. ठीक है, उसने समीर दो ने कहा, यानी पेपर बेचने वाले बच्चे ने कहा, अ, पेपर खरीदने वाले बच्चे ने कहा कि, अ, हाथ मिलाओ समीर दो, तो दोनों ने हाथ मिलाया। I could still feel its warmth as I cycled away. The next day he did not have his usual smile for me. ठीक है, हाथ मिला करके चले गए। ठीक है, अगले दिन जब वो आता है वापस पेपर खरीदने वाला बच्चा, तो लिखता है कि अगले दिन जब मैं उस पेपर बेचने वाले बच्चे से मिला तो उसके चेहरे पे वो स्माइल मेरे लिए नहीं थी जो रोज़ हुआ करती थी।
There is trouble in Meerut, he said, many people are being killed there in the riots. कहता है कौन? पेपर बेचने वाला बच्चा कहता है कि there is trouble in Meerut, Meerut में प्रॉब्लम हो गई है। मेरठ कौन सी जगह? जहाँ पे उसकी मदर रहती है, ठीक है ना। तो वो कहता है कि मेरठ में प्रॉब्लम हो गई है और बहुत सारे लोग वहाँ पे दंगे में मारे गए हैं। I looked at the headlines, communal riots it blazed. अब ये जो पेपर खरीदने वाला बच्चा है, ठीक है, वो देखता है न्यूज़ के हेडलाइंस के ऊपर, उस पर लिखा रहता है कम्युनल राइट्स, सांप्रदायिक दंगे, इट ब्लेज्ड, ये चमकता हुआ ये वर्ड इसको दिखता है, है ना। बट समीर, आई बिगन, उसने फिर कहना कुछ शुरू किया, but Sameer, I am a Muslim Sameer, he said in answer, and all my people are in Meerut. ठीक है, जब पेपर खरीदने वाले बच्चे ने कहा, यानी समीर एक ने कहा बट समीर, तो उसी समय बीच में रोकते हुए पेपर बेचने वाला बच्चा कहता है कि मैं मुस्लिम समीर हूँ और मेरे परिवार के सभी लोग मेरठ में रहते हैं। His eyes filled with tears when I touched his shoulders. ठीक है, जब उसने पेपर खरीदने वाले बच्चे ने, समीर एक ने जब समीर दो के कंधे पे हाथ रखा तो समीर दो जो है उसकी आंखों से आंसू आ गए और वो ऊपर उठ, ऊपर अपना सिर उठा करके उसे नहीं देख पाया। He was not at the crossing the day after, neither the day after nor ever again, and do news and no newspaper in English और Hindi can tell me where my Sameer do दो हैज़ गॉन। ठीक है, कहता है कि उसके बाद उस क्रॉसिंग पे वह नहीं दिखा और कभी भी नहीं दिखा और ना ही इंग्लिश या हिंदी में न्यूज़पेपर दिखा। कैन टेल मी, ना ही हिंदी या इंग्लिश में कोई न्यूज़पेपर मिले, मिला जो कि इसे ये बता सकता कि उसका समीर दो, ठीक है, यानी पेपर बेचने वाला समीर कहाँ चला गया। तो उम्मीद है कि आपको इस स्टोरी ये समझ में आ गई होगी यहाँ तक। आइए अब एक क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, प्रश्न है, name three ways in which Sameer एक एंड समीर दो वर डिफरेंट। आपको कोई तीन उदाहरण से बताने हैं कि समीर एक समीर दो किस तरीके से अलग थे। तो स्टोरी अगर आपने पढ़ लिया तो आपको समझ में आ गया होगा। समीर एक, उसको इंग्लिश आती थी, समीर दो को इंग्लिश सिर्फ हिंदी आती थी, ठीक है ना। समीर एक कौन? जो पेपर खरीदता है। समीर दो कौन सा बच्चा है? जो पेपर बेचता है। समीर एक हिंदू था, समीर दो मुस्लिम था, जैसा कि उसने बताया। समीर एक स्कूल जाता है, समीर दो न्यूज़पेपर बेचता है। Did this differences prevent them from becoming friends? क्या इतने अंतर होने के बावजूद कि उनकी भाषा अलग थी, उनका धर्म अलग है, उनका काम अलग है, एक पढ़ता है एक पेपर बेचता है, क्या इतने डिफरेंसेस होने के बावजूद क्या वो एक दूसरे के दोस्त बन पाए? दोस्त बनने में कोई कठिनाई आई? ठीक है, नहीं, कुछ नहीं, वे आराम से इजीली एक दूसरे के दोस्त बन गए। तो so answer will be a big no. Okay, अब आइए हम समझते हैं इनइक्वालिटी क्या है। इसे ऐसे समझिए, Sameer Do did not have the opportunity to attend school. Sameer दो को ऐसे अवसर नहीं मिले कि वो स्कूल जा सके। समीर दो यानी कि पेपर बेचने वाला बच्चा कभी स्कूल नहीं जा सका। Perhaps you have noticed that there are several people in the area where you live who are poor and who did, do not have enough to eat or wear and something not even a place to live. आप जहाँ पे रहते हैं आप अपने आसपास देखते होंगे कि बहुत सारे बच्चे गरीब हैं, उनके पास खाने के लिए पहनने के लिए चीज़ें नहीं हैं, ठीक है, और यहाँ तक कि कई बार ऐसा होता है कि उनके पास रहने के लिए घर भी नहीं होते हैं। Here we are talking not of differences but of inequality. और ये जो मैंने आपको ऊपर बताया कि खाने के लिए किसी के पास नहीं है, किसी के पास पहनने के लिए नहीं है, किसी के पास घर भी नहीं है, यह डिफरेंस नहीं है बच्चों, यह इनइक्वालिटी है, यह असमानता है। डिफरेंस अलग चीज़ होती है। डिफरेंस का मतलब होता कि मान लीजिए कि आपके पास रेड कलर की शर्ट है, आपके फ्रेंड के पास वाइट कलर की शर्ट है, ये डिफरेंस है। आप वेजिटेरियन हैं, आप वेज खाना खाते हैं, आपका फ्रेंड नॉन वेज खाता है, ठीक है। या आप मान लीजिए कि English Medium स्कूल में जाते हैं, आपका दोस्त हिंदी मीडियम स्कूल में जाता है, ये सभी डिफरेंस हैं, ठीक है। लेकिन जब आप स्कूल में जाते हैं, किसी आपका बच्चा, आपका दोस्त जो है वो किसी स्कूल में जा ही नहीं पाता है क्योंकि उसके लिए पॉसिबल नहीं है। आप कुछ खाना खाते हैं, आपका दोस्त बिल्कुल खाना नहीं खा पाता है क्योंकि उसके पास है ही नहीं। ये डिफरेंस नहीं है, ये इनइक्वलिटी है, यह असमानता है। इनइक्वलिटी क्या होता है? Inequality comes when a person does not have the resources and opportunities that are available to other person. Inequality या असमानता तब आती है जब एक व्यक्ति के पास वो सभी रिसोर्सेज और अपॉर्चुनिटी यानी कि सुविधाएँ नहीं होती हैं जो कि दूसरे लोगों के पास होती है। जैसे अगर आपके पास स्कूल जाने की सुविधा है, ठीक है, या अच्छे कपड़े पहनने की सुविधा है, और अगर आपके दोस्त के पास ये सुविधाएँ नहीं हैं, तो इसे हम क्या कहेंगे? यह इनइक्वालिटी है, ना कि डिफरेंस। अब ऐसी ही एक इनइक्वालिटी बच्चों होती है कास्ट सिस्टम यानी कि जाति प्रथा। आपने शायद इसके बारे में थोड़ा बहुत सुना भी हो। According to this, society was divided into different groups depending on the work that people did and they were supposed to remain in those groups. Caste system के हिसाब से क्या होता था कि लोगों को कई ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया गया था और सबको अपने ही ग्रुप में रहना था, ठीक है। यानी कि एक व्यक्ति अपने ग्रुप को छोड़ करके, यानी अपने कास्ट को छोड़ करके दूसरे कास्ट में नहीं जा सकता था। So if your parents were potters, potters you could only become a potter, nothing else. यानी कि अगर आपके माता-पिता मान लीजिए कि बर्तन बनाते हैं, ठीक है, तो आप भी वही काम करेंगे, आप और कोई काम नहीं कर, कर, कर पाएंगे। And this system was considered irreversible, यानी कि यह सिस्टम जो है इरिवर्सिबल था, इसे बदला नहीं जा सकता था। And because you were not suppose to change your profession, it was not considered necessary for you to know anything more than what you needed in your profession. और चूँकि आपको कोई और काम नहीं करना था, आपको वही काम करना था जो आपके पिताजी करते हैं, इसीलिए आपसे यह उम्मीद की जाती थी कि आप और कुछ सीखने की कोशिश भी नहीं करेंगे जो कि आपको आपके प्रोफेशन में काम न आता हो। यानी कि अगर आपको बर्तन बनाना ही है तो फिर आप पढ़ने की ज़रूरत क्या है, फिर आप बर्तन ही बनाइए, ठीक है। तो आपको कुछ और करने की ज़रूरत नहीं थी या आपको और कुछ करने नहीं दिया जाता। This created a situation of inequality, और इन्हीं सब चीज़ों ने एक इनइक्वलिटी का सिचुएशन क्रिएट किया, एक असमानता की स्थिति पैदा कर दी। अब सवाल है कि जो Diversity होता है, ठीक है, इनइक्वलिटी नहीं, Diversity जो विविधता है, जो हमारे में अलग-अलग चीज़ें हैं, ठीक है, उससे हम क्या, हमें क्या मिलता है, वो हमारे जीवन में क्या चीज़ें जोड़ देता है। तो ध्यान दीजिएगा, जैसे मान लीजिए कि आपका कोई दोस्त साउथ इंडिया से आता है, या अगर आप साउथ इंडिया से हैं तो आपका कोई दोस्त नॉर्थ इंडिया से है, ठीक है, तो आपको वो क्या-क्या चीज़ें दे सकता है। Eat different, eat different kinds of foods, ठीक है ना, आप लोग अलग-अलग तरीके के भोजन खा सकते हैं। अगर आप नॉर्थ इंडिया से हैं तो आप साउथ इंडियन डिशेस खा सकते हैं, ठीक है। सेलिब्रेट डिफरेंट फेस्टिवल्स, मान लीजिए अगर आपका दोस्त किसी दूसरे धर्म से है, ठीक है, तो आप उसके धर्म के त्यौहार मना सकते हैं। यह Diversity होने का एक फ़ायदा है, अलग-अलग त्यौहार आप मना सकते हैं। Tried out the different clothes, अलग-अलग तरीके के कपड़े पहन सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि आप जो है नॉर्थ इंडिया के किसी स्टेट में रहते हैं, मान लीजिए आप उत्तर प्रदेश में रहते हैं और आपका दोस्त पंजाब से है, तो उसकी वेशभूषा हो सकती है कि थोड़ी सी आपसे अलग हो, ठीक है, जो उसका जो घर में पहनता है, तो आप उस ड्रेस को ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। तो you can try out different clothes. You can learn some other languages, अगर आपके दोस्त को कोई और भाषा आती है तो आप उस भाषा को सीख सकते हैं, ठीक है। तो ये जो Diversity है बच्चों, चाहे वो भोजन में हो, त्यौहार में हो, कपड़ों में हो, भाषा में हो, ये Diversity हमारे लाइफ में क्या कर रहा है, कुछ नई नई चीज़ें ऐड कर रहा है। अब आप इमेजिन कीजिए, imagine of all the if all the story tellers and writers were forced to live in a place where all people wore the same two colours, red and white, ate the same food, maybe potatoes, took care of the same two animals, for example the deer and cat, and to entertain themselves played snakes and ladders. What kind of stories do you think they would write? मान लीजिए कि आप जिन लेखकों की कहानियाँ पढ़ते हैं, जिन राइटर्स की स्टोरीज पढ़ते हैं, मान लीजिए कि वो सब के सब एक ऐसी जगह पे रहते हों जहाँ पे सभी लोग सिर्फ दो रंग के कपड़े पहनते हों। कौन से दो रंग? लाल और सफ़ेद। सभी लोग एक ही खाना खाते हों, क्या? पोटैटोज। सभी लोग सिर्फ दो एनिमल उनके पास रहते हों, डियर और कैट, और उनको एंटरटेन करने के लिए, आपस में मनोरंजन के लिए उनके पास सिर्फ एक ही काम हो, क्या? कि स्नैक्स एंड लेडर्स खेलो।
तो क्या लगता है कि आपके जो राइटर्स हैं, ये जो ऐसी सोसाइटी में रह रहे हैं जहाँ पे सिर्फ सबके लिए एक ही चीज़ें अवेलेबल है, तो वो कैसी कहानियाँ लिखते हैं? ऑब्वियस सी बात है, बहुत ही बोरिंग कहानियाँ लिखते हैं। सबकी कहानी में उनका कैरेक्टर रेड कलर और वाइट कलर के शर्ट पहनता, उनके सभी कैरेक्टर्स पोटैटोज़ खाते हैं, उनकी कहानियों के जितने कैरेक्टर होते हैं सभी डियर और कैट के बारे में ही जानते हैं, उनके जितने कैरेक्टर होते हैं सभी स्नैक्स और लेडर्स ही खेलते हैं, कोई और नया खेल कोई नहीं खेलता। तो कहानी बहुत ही बोरिंग हो जाती। और इसीलिए बच्चों जो Diversity होता है वो हमारे लाइफ को और इंटरेस्टिंग बनाता है, ठीक। तो ये है Diversity का सही मतलब। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। Thank you.